देश भर में गणेश चतुर्थी को लेकर खाशा उत्सा है और उत्सा हो भी क्यों ना 31 अगस्त जो नजदीक है 31 अगस्त को ही घर-घर बप्पा के मूर्ती अस्थापित की जाएगी लगातार दोशाल 2020 और 2020 में सक्त कोरोना गाइडलाइन्स की वजह से गणपती बप्पा के भक्त उस उत्सा से गणेश चतुर्थी नहीं मना पाये थे जिस धूमधाम के साथ मनाते आ रहे थे हाउसिंग सोसाइटी में भी गणेश चतुर्थी को लेकर धूमधाम है सोसाइटी के मेंबर्स अपने परिसर में पंडाल लगा रहे हैं वहीं दूसरी और अपनी हाउसिंग सोसाइटी की साप सफाई भी कर रहे हैं इस वीडियो में देखिए किस तरह से मुंबई से सटे नाला सोपारपस्सिम की एक हाउसिंग सोसाइटी के मेंबर्स बड़ी शिद्धत के साथ अपने मुख्य द्वार की सफाई में जूटे हैं। अब भगवान को जिस रास्ते से लाया जाएगा या फिर जिस रास्ते से उनको विदा किया जाएगा जहिर है वो रास्ते साफ सुथ्रे होने चाहिए। कई लोग तो हर साल इस मौके पर अपने घरों को कलर भी करवाते हैं। तो आपका घर भी किसी हाउसिंग सोसाइटी में है और सोसाइटी में गणेस चतुर्थी का आयोजन होने जा रहा है तो सोसाइटी को साफ सफाई करना मत भूले। कहते हैं ना कि भगवान का वास वही होता है जहां पर साफ सफाई रहती है। तो रंगारंग इंडिया में आज इतना ही धन्यवाद। दोस्तों ये मेरी साथ किताब है जो की Amazon.com पर पबलीस है आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं इन किताबों के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए हुए हैं इन साथ किताबों में से पांच किताब मनी मैनेजमेंट पर है यानि पैसा निवेश करके अधिक पैसा कैसे कमाएं पर अधारित है